Buy relaxo footwear target कितना है? 930 का। और ये किसका कहना है? इंडिया का टॉप ब्रोकरेज फर्म शेर खान का ये कहना है। और ये जो रिसर्च रिपोर्ट आया था वो टेंथ फरवरी 2023 का आया है, लेकिन इसको रिवाइज करके इसको बाय करने की सलाह शेर खान फिर से दे रहे हैं और TARGET 930 का दे रहे हैं विद इन वन ईयर। तो relaxo footwear को लेके शेर खान बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। तो अभी चलिए जानते हैं उसके पीछे का क्या कारण है जो TARGET 930 का यहाँ पे दे रहा है। ये बात सच है कि relaxo footwear का जो रिजल्ट है पिछले दो क्वार्टर में उतना अच्छा नहीं हुआ है। कंपनी का रेवेन्यू गिर चुका है, कंपनी का मार्जिन भी यहाँ पे बहुत ज्यादा गिर चुका है, लेकिन कंपनी का जो सेल वॉल्यूम है वो यहाँ पे थोड़ा सा इंप्रूवमेंट मोड में है और आगे आने वाले जो क्वार्टर रहेगा वो बेहतर होता रहेगा, ऐसा भी मैनेजमेंट के द्वारा इंफॉर्मेशन पास ऑन किया गया है। क्वार्टर फोर रिजल्ट के अंदर सिग्निफिकेंट इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा और वहां पे इंप्रूवमेंट भी आपको देखने को मिल सकता है। और 2024 के लिए जो कंपनी का मैनेजमेंट है उसका कहना है कि डबल डिजिट रेवेन्यू ग्रोथ आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं relaxo footwear के द्वारा और कंपनी का जो वॉल्यूम है वो भी ग्रो होता रहेगा और ईबीटा मार्जिन भी ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस लगातार ये इंप्रूव होता रहेगा, क्योंकि कंपनी का जो रॉ मटेरियल्स था वो जो महंगा वाला था वो यहाँ पे कम हो चुका है। तो पांच रीजन के अंदर नंबर वन रीजन यही है कि कंपनी का जो रॉ मटेरियल्स प्रॉब्लम था वो यहाँ पे सॉल्व हो चुका है थोड़ा बहुत, क्योंकि पहले आज से एक या दो क्वार्टर पहले ही कंपनी जो रॉ मटेरियल्स खरीदा था वो बहुत ही महंगा प्राइस में खरीदा था, तो उसको यहाँ पे निकालने के लिए कंपनी का जो, अ, मार्जिन है वो यहाँ पे श्रिंक हो चुका था। तो अभी जो रॉ मटेरियल्स कंपनी यूज करता है यानी कि, अ, पॉलीविनाइल, उसका प्राइस यहाँ पे रिड्यूस हो चुका है, उसके कारण कंपनी अच्छा खासा मार्जिन फ्यूचर में चार्ज कर पाएगा, तो कंपनी का रिजल्ट यहाँ पे अच्छा रहेगा। तो ये एक कारण रहा। दूसरा जो कारण है वो है number one player in mass segment. अगर इंडिया का देखेंगे तो इंडिया के अंदर relaxo footwear अभी जिस पोजीशन में है वो as a mass segment number one player है। कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे तो 650 से भी ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटर है, 60,000 से भी ज्यादा रिटेलर एंड एमबीओ मौजूद है और 30 से भी ज्यादा कंट्रीज में ये एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो as a, uh, footwear company India के अंदर बहुत ज्यादा मार्केट शेयर ये होल्ड करते हैं और स्पेशली मास सेगमेंट के अंदर, इसीलिए ये जो TARGET है ये वैलिड यहाँ पे नजर आ रहा है। तीसरा जो रीजन है वो है कंपनी का कैपेक्स। कंपनी लगातार अपना कैपेसिटी को यहाँ पे इंक्रीज कर रहा है। हर दिन कंपनी 56,000 एक्स्ट्रा कैपेसिटी यहाँ पे ऐड कर रहा है, जिसके कारण ये कंपनी बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव इसीलिए लग रहा है। स्पेशली कंपनी का स्पार्क्स का, अ, जो स्पो-, अ, स्पोर्ट्सवेयर सेगमेंट है वहां पे कंपनी अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज कर रहा है, क्योंकि वहां पे डिमांड बहुत ज्यादा इंडिया के अंदर दिखाई दे रहा है।
Subscribe now and press the bell icon.
उसके बाद जो चौथा कारण है वो है कंपनी का कर्जा, जिसके कारण शेर खान का जो रिपोर्ट है ये वैलिड इसीलिए लग रहा है। कंपनी के ऊपर कोई भी कर्जा नहीं है। अगर आप कर्जा उठा के देखते हैं तो नेट कर्जा फ्री है, यानी कि नेगेटिव 124 देखने को मिलेगा। तो ये जो कर्जा नहीं होने के कारण कंपनी को कोई भी इंटरेस्ट पे आउट नहीं करना पड़ता है, तो कंपनी का कोई भी पैसा एज अ इंटरेस्ट पे नहीं करना पड़ता है, तो इसीलिए कंपनी के पास एक अच्छा खासा कैश मौजूद रहता है हमेशा। तो इसके कारण कंपनी अपने कैपेक्स को भी अच्छी तरह से कर पाएंगे। नेक्स्ट जो और एक कारण है वो है according to demand supply. Relaxo footwear अभी रिसर्च भी कर रहा है, जिसके कारण कंपनी को लगा कि अपने प्रीमियम सेगमेंट को यहाँ पे इंक्रीज करना चाहिए और उसी दिशा में relaxo footwear अभी काम कर रहा है। जैसे कि कैंपस यहाँ पे कर रहे हैं, जो प्रीमियम सेगमेंट है वहां पे कैंपस अटैक करते हैं, लेकिन relaxo footwear एकदम नीचे यानी कि एकदम लोअर लेवल में अपने काम करता था, लेकिन अभी थोड़ा सा अपने कैपेसिटी को यहाँ पे एक्सपेंशन कर रहे हैं, अपने जो प्रोडक्ट बास्केट है वहां पे इंक्रीज कर रहे हैं, उसके कारण कंपनी प्रीमियम सेगमेंट को अटैक करने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए कंपनी जो प्रीमियम सेगमेंट है वहां पे अपने प्रोडक्ट को इंक्रीज कर रहा है, जिसके कारण कंपनी का मार्जिन यहाँ पे इंप्रूव हो पाए। तो इसी कुछ कारण के चलते शेर खान का कहना है कि relaxo footwear within one year 930 का टारगेट अचीव कर पाएगा। तो अच्छी तरह से रिसर्च कीजिए एंड निवेश कीजिए। अगर आपके पास ये शेयर है तो आप अच्छी तरह से रिसर्च करने के बाद ही प्लीज होल्ड कीजिए, लेकिन कंपनी का वैल्यूएशन को भी आपको अवॉइड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा हायर वैल्यूएशन में अभी ट्रेड कर रहा है फ्यूचर ग्रोथ को देखते हुए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। आज वीडियो में इतना ही, see you on next video.